प्रेंड्स हमारे चैनल पर आप सभी के स्वागत है आज मैं स्वेटर की डिजाइन बताऊंगे देखिए कितने प्यारा डिजाइन है आज इसी डिजाइन को आप सब के साथ सेयर करूंगी यह देखिए यह पीछे के तरफ से इस तरह है और सीधे के तरफ से इस तरह है यह ज्यादतर लेडी स्वेटर काडिगन पर सुंदर लगेगा तो इसको एक बार कोशिश किजिएगा बनाने को और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए बेल एकन को प्रेस किजिए ताकि मेरी विद्यू को नोटिफिकेशन अब को मिलता रहे तो आए शुरू करते हैं उस डिजाइन को बताना यह देखिए यहां से यहां तक यह 23 पंदा है इसी में मैं बताऊंगी यह देखिए यह पहला पंदा है अब यहां से जिए एक दो तीन यह तीन फंदा उल्टा धागे पीछे अब यहां पर हम दो को एक करेंगे इस तरीके से आ है कि यह देखिए दो को एक कर दिए धागे अपने तरफ । इस फंदा में हम जालि देंगे फिर धागे अपने तरफ अब यहाँ पर फिर हम दो को एक करेंगे जाली देते हुए ऐसे यह देखिए एक यहँए एक यहाँ दो जाली हो गया और इसके साइड में दो को एक कर दिये यहाँ पर भी दो को एक कर दिये अब यहाँ पर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह पांच फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे, फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, इस तरफ, यह देखिए, दो को एक कर दिये, फिर धागे अपने तरफ, यहाँ पर हम जाली देंगे इस फंदे में, फिर धागे फिर धागे अपने तरफ यहां पर दो कोई करेंगे जाली देते हुए यह देखिए फिर धागे अपने तरफ अब यहां पर एक दो तीन फंदा उल्टा धागे पीछे यह किनारे का है तो इसको सिधभ उनके कंप्लीट कर लिए देखिए स्वेटर में भी हम इसको इधर और दोनों साइड में और एक एक पंद आमें एक्स्टरा लेंगे ताकि वह शीलाई में चला जाए बीच में हम पांच पंद उल्टा देंगे बागी यह जाली वला है पंद यह अब यहां पर देखिए ये धागे पीछे, अब यहाँ पर हम 3 फंदा उल्टा शीधा बुनेंगे, पीछे के साइट से, फिर धागे अपने तरब, 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे, अब यहाँ पर देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 फंदा सीधा, फिर धागे अपने तरब, अब यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे, अब यहाँ पर हम 3 फंदा सीधा बुनेंगे, ये देखिए, 3 फंदा सीधा हो गया, धागे अपने तरब, ये किनारे के फंदा है, तो इसको हम उल्टा बुनगे, कम्पलीट कर लिए, अब सीधे के तरफ से देखिए फिर, यह किनारे का फंदा है तो हम इसको इसी तरह ले लिए अब यहां पर देखिए हम दो फंदा उल्टा भूनेंगे फिर धागे पीछे अब यहां पर हम दो को एक करेंगे यह दो को एक कर दिये फिर अब एक फंदा हम सिद्दा भूनेंगे और इसी फंदा में हम जाली देंगे ये देखिए फिर वह जाली गूना दिये दोनों साइड एक अब यहां पर फिर हम दो को एक करेंगे धागे अपने तरफ एक दो तीन यहाँ पर तीन फंदा अप उल्टा बुनेंगे फिर धागे पीछे यहाँ पर दो को एक करना है यहाँ पर दो को एक कर दिये फिर देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागे अपने तरफ इस फंदा में हम जाली देंगे फिर धागे अपने तरफ एक जाली और देंगे इसके साइड में देखिए इस फंदा के दोनों साइड में हम जाली दे दिये एक एक अब यहा अब उनके complete कर लिए अब पीछे करों देखिए पीछे करों में यह यहां पर दो फंदा सीधा धागे अपने तरब अब यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ यह साथ फंदा उल्टा हो गया धागे पीछे अब यहां पर देखिए यह तीन फंदा सीधा फिर धागे अपने तरब यह दो तीन चार पांच छे साथ यह साथ फंदा उल्टा फिर धागे पीछे यहां पर दो फंदा सीधा बुनेंगे यह किनारे का है तो इसको हम उल्टा बुनके complete कर लिए अब यहां पर देखिए इस तरह यह डिजैना है अब आगे देखिए यह किनारे का फंदा था है तो हम इसको बीन बुने होई लिए अब यहां पर एक फंदा उल्टा फिर धागे पीछे अब 2 को एक करेंगे यहां पर कि यहां पर देखे और देखे यहां पर यह देखी दो पर बोनेंगे फिर धागे अपने तरफ यहां पर फंदा देता हुए बोनेंगे इसको एक जली ऑर देंगे यहां पर और फिर एक फंदा और सीधा बुनेंगे अब इसको दखिए यहां पर दो को एक करेंगे धागे अपने तरफ अब यहां पर एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर धागे पीछे यहां पर दो को एक करेंगे फिर धागे अपने तरब और यहां पर देखिए जाली देते हुए इसको भूनेंगे शोरी जाली यहां पर नहीं देना है यहां पर हम सीधे सीधे भूनेंगे दो फंदा जाली हम यहां पर देंगे इस फंदे में एक, दो, ये दो फंदा सीधा, फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागे ये, ये किनारे का है तो हम इसको सीधा सीधा बुनगे, कम्पलीट कर लिए, अब यहाँ पर देखिए, धागे पीछे, एक फंदा सीधा, अब यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, ये नो फंदा उल्टा बुन लिए, फिर धागे पीछे, अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर यहाँ पर नो फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, ये नो फंदा उल्टा होगया, फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, और ये किनारे के फंदा है, तो हम इसको उल्टा बुन के कम्प्लीट कर लिए, अब आगे देखिए, एक फंदा सीधा, अब यहाँ पर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, अब यहाँ पर देखिए इसको, इसको हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, यहाँ पर दो फंदा सीधा, अब यहाँ पर इसको हम दो को एक करेंगे, इन दोनों को लेकर, यह देखिए, दोनों को लेकर एक कर दिए, फिर यहाँ पर धागे अपने तरफ, अब यहाँ पर फिर हम जाली देंगे, फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, यह दो पढ़ेके इसको एक गुद्गे ये दो फंदा सीधा तरह कि अहां पर फिर हम एक फंदा उल्टा बुनूनेंगे फिर धागे पीछे ऑगे prints go दो फंदा सीधा फिर बुन लिए अब यहां पर मेंदो को करो यह देखे दुखे केया करीं फिर हम पंडा estaba धाली दॆ कि अब यहां पर एक जाली और देंगे दूप करेंगी त दूप है इंक दो के अथे उल्य करेंगे इसको। CC फंदा सीधा, धागे अपने तरफ, अब यहाँ पर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, यह नौ फंदा उल्टा हो गया, अब फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, अब यहाँ पर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, यह नौ फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, यह किनारे कहें तो इसको हम सीधा बुनके कम्प्लीट कर लिए, अब यहाँ पर देखिए, देखिए इस तरह यह डिजाइन द दिख रहे हैं, यह धागे अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, अब यहाँ पर हम एक फंदा सीधा बुनेंगे, और दो को एक करेंगे, यहाँ पर देखिए, यह दो को एक कर दिये, अब धागे अपने तरफ, इस फंदे में अब हम जाली देंगे, अब यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, ये तीन फंदा सीधा, फिर धागे अपने तरफ, अब इस फंदे में फिर हम जाली देंगे, दो को एक करते हुए, फिर एक फंदा सीधा, धागे अपने तरफ, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, अब फिर हम इन दो फंद्धे को एक करेंगे ये देखें दो हें धागें अपने तरफ यहां पर जाली देंगे इस फंद्धे में कि अ यहां पर एक दू तीन यह तीन फंद्ध शीधा है कि फिर दागे अपने तरफ अभी गो esas a यहाँ पर जाली देंगे हम देखिए इस तरीके से फिर एक फंदा सीधा धागे अपने तरफ एक फंदा उल्टा धागे पीछे अब यहाँ पर देखिए पीछे के तरफ से एक फंदा सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह नौ फंदा उल्टा फिर धागे पीछे एक फंदा सीधा अब फिर यहाँ पर नौ फंदा हम उल्टा बुनेंगे यह देखिए यह नौ फंदा उल्टा हो गया एक फंदा सीधा बुनेंगे यह किनारे कहें तो इसको सीधा सीधा बुनके कम्प्लीट कर लिए अब यहाँ पर देखिए इसको यह देखिए कि एक फंद उल्टा धागे पीछे अब यहां पर द्लाग अपने तरफ इस फंद में जाली हुआ दो त् driveway निदार पांच को पर अबने तरफ बोन अब यहां पर यह तो कोम प्लेत Spit दो इस तरीके से फिर देखिए, एक फंदा उल्टा, अब फिर यहाँ पर हम 2 को एक करेंगे, फिर धागे अपने तरफ, अब यहाँ पर भीर जाली देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह पांच फंदा सीधा, फिर धागे अपने तरफ, अब यहाँ पर फिर हम दो को एक करेंगे, और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर इसको देखिए, अब पीछे करों देखिए, यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, यह नो फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, फिर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, यह नो फंदा उल्टा हो गया, फिर धागे पीछे, एक फंदा सीधा, फिर यह किनारे का फंदा है, तो इसको उल्टा बुनके कम्पिलिट कर लिए, अब यहाँ पर देखिए अब यहां से फिर अब दूसरे डिजैन निकलना शुरू हो जाएगा यह कम्प्लीट हो गया इस तरह अब यहां से फिर हम इसको यह उल्टा निकालेंगे कि थोड़ा चे और बता दे ती हुमें ए देखिया अब यहांपर हम फिर तीन फंदय उल्टा बुनेगे एक दो तीन जैसे यहां पर निकाली थी उसी तरह सेम इसको अब दो राना है और फिर धागे पीछे देखिए यहां पर हम यह दो फंदया सीधा बुनेंगे और यहां पर इस फंदे में हम जाली देंगे इस बाला फंदे में फिर इस फंदे में हम देंगे और फिर यहां पर यह देखिया भी यहां पर इस तीन फंदे उल्टा अब यहां पर फिर हम दो को एक करेंगे ऐसे यह दो को एक कर दिये अब फिर हम धागे अपने तरफ करेंगे और यहां पर जाली देंगे इस फंदे में फिर यहां पर देंगे और यह दो को एक करेंगे इस तरीके से और फिर देखिए यहां से अभी यह फिर डिजाइन यह निकलना शुरू हो जाएगा यह देखिए इस तरीके से यहां पर हम 5 फंद उल्टा निकलेंगे 2 3 4 5 यह 5 फंद उल्टा सेम इसी तरह दोहराना है जैसे यहां पर यह 5 फंद उल्टा निकला था किनारे पर 3 फंद फिर इस किनारे 3 फंद बीच वाला फंद में जाली देना था यह सेम इसी तरह दोहराना है देखिए बन के इस तरह लगे गई यह इस डिजान को देखिए उम्मीद करती हूँ आप सबको यह डिजान पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब अगर हमारे चानल को नहीं किये तो फिली सब्सक्राइब करना मत पुलिए सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रे